हेलो my dear students, कैसे हैं आप लोग? तो फाइनली एनटीए ने फाइनल आंसर की रिलीज कर दिया। फाइनल मतलब ये लास्ट आंसर की है आफ्टर चेंजिंग। क्या क्या चेंजिंग आया है? थ्री चेंजेज आए हैं, ट्वेल्व आपको ग्रेस मार्क्स मिल रहा है। किन बच्चे को ग्रेस मार्क्स मिलेगा, किन बच्चे को नहीं मिलेगा, ये समझते हैं। According to NTA rule, section A में जो भी चेंजेज हुए हैं वो सभी बच्चे को मिलेगा, यानी जो क्वेश्चन ड्रॉप कर दिया गया है उन क्वेश्चन का मार्क्स सभी बच्चे को मिलेगा। लेकिन सेक्शन बी में जो चेंजेज आए हैं ये सिर्फ उन्हीं बच्चे को मिलेगा जो बच्चे वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे। दो दो ऑप्शंस वहाँ पे करेक्ट है, दोनों में से अगर आपने एक भी टिक किया हुआ है तो आपको वहाँ पे मार्क्स मिलेगा, यानी फोर मार्क्स तो सभी बच्चे के लिए कॉमन है, चाहे आपने सेक्शन ए का जो क्वेश्चन था वो अटेम्प्ट किया है, अटेम्प्ट नहीं किया है, प्लस फोर मार्क्स सभी बच्चे को मिल रहा है। लेकिन किसी किसी बच्चे को प्लस एट मार्क्स मिलेंगे, किसी किसी बच्चे को प्लस ट्वेल्व मार्क्स मिलेंगे। और अगर आपने निगेटिव मार्क्स काउंट कर रखा था तो ये टू मार्क्स और इंक्रीज हो जाएगा, यानी प्लस फोर्टीन मार्क्स भी मिलेगा। कौन कौन से क्वेश्चंस में चेंजेज आए हैं? फिजिक्स का जो एक क्वेश्चन था जिसमें कि ऑप्शन में रूट नहीं दिया हुआ था सेक्शन ए से, उन क्वेश्चंस को ड्रॉप कर दिया गया, यानी वो क्वेश्चन ही गलत था और उन क्वेश्चंस का मार्क्स सभी बच्चे को मिलेगा, चाहे आपने अटेम्प्ट किया है या चाहे अटेम्प्ट नहीं किया है। सेक्शन बी में जो आपके बायोलॉजी के क्वेश्चंस थे उसके दो ऑप्शन सही थे। आप लोग खुद बोल रहे थे कि सर इसके दो ऑप्शन सही हैं, तो आपने अगर उन दोनों में से कोई भी ऑप्शन करेक्ट किया है, टिक किया है, तो आपको मार्क्स मिलेंगे प्लस फोर मार्क्स। उन दोनों के अलावा अगर आपने कोई टिक कर दिया था तो फिर माइनस वन हो जाएगा, लेकिन उन दोनों में से अगर आपने कोई भी आंसर टिक किया है तो वो आपको प्लस फोर मार्क्स वहाँ पे भी मिलेंगे। नेक्स्ट जो केमिस्ट्री का क्वेश्चन था हीलियम वाला, उसके भी दो आंसर सही थे, तो उन दोनों में से अगर आपने कोई भी ऑप्शन टिक किया हुआ है तो भी आपको प्लस फोर मार्क्स मिलेगा। यानी सेक्शन बी के जो क्वेश्चन है बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री के, अगर आपने इसको अटेम्प्ट किया है तब भी आपको प्लस फोर प्लस फोर यानी प्लस एट मार्क्स मिल रहा है। और अगर आपने फिजिक्स के केस में अटेम्प्ट नहीं भी किया है तो भी आपको मिल रहा है। तो प्लस फोर मार्क्स तो सभी बच्चे के लिए कॉमन है, लेकिन plus eight and plus twelve depend करता है कि आपने बी सेक्शन के क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे या नहीं अटेम्प्ट किए थे। अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बहुत जल्द आप लोग का रिजल्ट आने वाला है, उसका भी जैसे अपडेट आता है आप लोग को मैं पहुंचाऊंगा।